नमस्कार, मैं हूं देवांशु, आप देख रहे हैं News4Nation. RJD के दानापुर के विधायक Ritlal Yadav जो हैं वो उनकी पहचान जो है वो घुमंतु विधायकों में से होती है और ऐसा इसलिए होती है क्योंकि वो हर वक्त क्षेत्र का भ्रमण जो है वो करते रहते हैं। इसी कड़ी में आज bihar विधानसभा के बजट सत्र की शुरुआत हुई और आज सत्र के बीच वो अपने क्षेत्र पहुंचे और गरीब लोगों से या कहें कि लोगों से मुलाकात की, उनकी समस्याओं को जाना और किस तरीके से समस्या का का समाधान हो, इस पर Ritlal Yadav ने स्थानीय लोगों से बात भी की है। दरअसल आपको बता दें कि Ritlal Yadav घुमंतु विधायक है। घुमंतु इस मायने में है कि Ritlal Yadav जो है वो हर वक्त क्षेत्र के लोगों के संपर्क में रहते हैं और क्षेत्र का भ्रमण करते रहते हैं। इसी कड़ी में आज दानापुर दियारा क्षेत्र के मानस पानापुर पहुंचे और साथ ही पानापुर के साथ साथ खैदलपुर रीतलाल पहुंचे और घर घर जाकर लोगों की समस्या सुनी है Ritlal Yadav ने। और यहां तक कि एक अलग रूप तेजस्वी यादव के इस विधायक का देखने को मिला है। Ritlal Yadav बुजुर्गों से भी बात करते हैं, बच्चों से भी बात करते हैं और महिलाओं से भी बात करते हैं। तो कहीं ना कहीं चुनाव का वक्त नहीं है, लेकिन जिस तरीके से Ritlal Yadav की जो कैंपेन है वो लगातार चलती रहती है और जब भी उन्हें वक्त मिलता है वो अनायास ही निकल पड़ते हैं क्षेत्र में, लोगों की समस्याएं पूछते हैं, उनसे बातचीत करते हैं, उनका हालचाल जानते हैं और कहें कि हंसी मजाक भी Ritlal Yadav अपने क्षेत्र की जनता के साथ करते रहते हैं। और आज पहुंचे वो दानापुर दियारा क्षेत्र के मानस पानापुर और खैदलपुर, जहां पर सबसे पहले वो एक बुजुर्ग से मिलते हैं और ये पूछते हैं कि आपकी साइकिल में हवा नहीं है क्या? तो बुजुर्ग कहता है कि मैं अभी साइकिल में हवा भरवाने जाता हूँ। तो एक तरह और जब महिलाओं से वो मिलते हैं तो वो उनके हाथों से भुंजा लेते हैं और खाने लगते हैं। तो विधायक जी का ये निराला अंदाज है, निराला स्वरूप है जो Ritlal Yadav का हर वक्त दिखता है। तो कुल मिलाकर कहें कि Ritlal Yadav एक ऐसे विधायक हैं, हैं और कि जो घूमते रहते हैं, लोगों के बीच में रहते हैं, जनसंपर्क के मोमेंट में रहते हैं तो है और इस मोम इस तरीके में रहते हैं, मोमेंटम में उनका रहता है कि मानो कि चुनाव सर पर आने वाला हो या कहें कि वो हमेशा घूमते रहते हैं। दरअसल आपको बताते हैं कि दानापुर के विधायक हैं Ritlal Yadav और कहा जा रहा है कि Ritlal Yadav इस एमएलसी चुनाव में चाहते थे कि उनके छोटे भाई को टिकट दिया जाए, पर ऐसा नहीं हुआ। तो कहा जा रहा है, सोर्सेस भी बता रहे हैं कि तेजस्वी यादव ने उन्हें कहा है कि कि साल 2024 लोकसभा चुनाव में आपको पाटलिपुत्रा से चुनाव लड़वाने जा रहे हैं हम आरजेडी से, तो इसलिए शायद Ritlal Yadav जो है वो अभी से ही तैयारी कर रहे हैं। और दानापुर तो फिलहाल आज उन्होंने दियारा क्षेत्र में भी गया और इससे पहले भी दानापुर विधानसभा क्षेत्र से निकल कर भी इत भी आगे भी कहें कि पूरा पाटलिपुत्रा लोकसभा क्षेत्र में वो जाते हैं, भ्रमण करते हैं, एक अलग अंदाज दिखता है तेजस्वी यादव। और तेजस्वी यादव भी कई दफ़ा Ritlal Yadav की तारीफ कह चुक कर चुके हैं और वो कहते भी हैं कि Ritlal Yadav हमारी पार्टी के एक ऐसे विधायक हैं जो कि हर वक्त और हमेशा जनता के बीच रहते हैं और जनता के सुख दुख में साथ निभाने वाले विधायक हैं। फिलहाल अभी तक के लिए इतना ही, आप देखते रहिए News4Nation.